Welcome back my YouTube family, हमारे चैनल पर आप लोग को स्वागत है। Tasty सब्जी बना रहे हैं, ये mixveg है, पानी फल हो गया, और ये मूली है, गोभी है, बैगन है, ये आलू है, टमाटर है।
और गोभी को कट कर लेते हैं छोटा छोटा पीस में। और देखिए जो डंटी है उसको भी छील करके इसी में डाल देंगे, क्योंकि अभी तो ताज़ा गोभी मिलता है तो सब पक जाएगा। दो गोभी लिए थे, अब कट गया है। अब गर्म पानी करके रखे हुए हैं, अब इसमें डाल देंगे। और ये गोभी को धो ले रहे हैं। अब ये देखिए पानी फल है, पानी फल को छील लेंगे। छील करके इसको बहुत अच्छा से छिला जाता है, खिंचा भी रहता है ना, इसलिए सब्जी में अच्छा लगता है खाने में। बैगन को भी काट लेते हैं, छोटा छोटा पीस में काट लेंगे। देखिए अब कट गया है। और दोनों बैगन को इसी तरह काट लेंगे। गोभी को पानी से निकाल लेते हैं, क्योंकि अभी छान लेंगे इसको इसी में। उसके बाद फिर बैगन को भी धो लेंगे। धो लिए हैं। अब आलू को भी कट कर लेते हैं। लाल वाला आलू है, बहुत ही Tasty लगता है, स्वादिष्ट लगता है। अब आलू को भी धो लिए। अब देखिए मूली को भी छील लेते हैं, क्योंकि मिट्टी में रहता है तो छीलना ज़रूरी होता है। ऐसे भी कट कर लिए हैं। और ये टमाटर को भी चॉप कर लेंगे चॉपर में। अभी तेल गरम हो गया है, सरसों तेल ही है। और इसमें पचफोड़न डाल दिए हैं। ये तेज़ पत्ता है। अब इसमें थोड़ी सी हींग डालेंगे। ये हींग है, तो देखने में ज़्यादा लग रहा है आपको, पर थोड़ा सा ही डाले हैं। और ये पक जाएगा, उसके बाद हम गोभी इसमें डाल देंगे। गोभी को भी फ्राई करेंगे, ज़्यादा फ्राई नहीं, हाफ फ्राई करना है, क्योंकि साथ में भी आलू के साथ भी फ्राई होगा। तो अब फ्राई हो गया है, अब आलू डालेंगे। आलू भी फ्राई हो गया है। अब इसमें नमक डाल करके थोड़ा ढक देंगे। ढक करके इसको अच्छा से पानी छोड़ेगा, फिर सीज जाएगा। अब ये पानी फल है, पानी फल को इसी में डाल देंगे। आप काट करके भी डाल सकते हैं, पर ऐसे ही सीज जाता है। ये मूली काट के रखे थे वो भी डाल दिए हैं। और सबको अब ढक करके भूनेंगे। ये Dhaniya पत्ता कट करके तब तक रखते हैं। और Dhaniya पत्ता देखिए कट गया है। अब मसाला डाल देते हैं। देखिए बेसिक मसाला जो होता है, जीरा, गोलकी, Dhaniya, मिर्ची पाउडर, यही सब डाले हैं। अब इसमें अदरक डाल देंगे घिस करके। अदरक अदरक से भी टेस्ट आता है, क्योंकि ठंड के दिन में अदरक खाना चाहिए। अब बैगन को भी इसी में डाल दिए हैं। जब मसाला भून गया तो बैगन डालें, क्योंकि बैगन गल जाता है जल्दी और फिर मसाला नहीं भुनाएगा। अब ये देखिए टमाटर रखा हुआ था चॉप करके, उसे भी डाल दिए हैं। अब उसको भी भून लेंगे साथ में। अब ढक करके ही भूनना चाहिए, क्योंकि सब्जी ऐसे भूनते भूनते पक जाता है। अब ये Dhaniya पत्ता आधा डाल देते हैं, आधा रखे हुए हैं। अब इसको भी ढक करके भूनेंगे। देखिए अब ये अच्छे से सीज भी गया है आलू, भूनते भूनते ही सीज गया है सब्जी। अब इसमें पानी डालें, गर्म पानी डाले हैं। और ये गरम मसाला है, और ये सौंफ का पाउडर है, क्योंकि हम पीस करके रखते हैं और अच्छा होता है, खाना चाहिए। और ये Dhaniya पत्ता देखिए आधा रखे थे, उसको भी डाल दिए हैं। और अब बन गया है सब्जी। अब देखिए कितना अच्छा कलर आया है, देखने में भी अच्छा लग रहा है। तो वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। अब इसको सर्व करते हैं। आप लोग भी बनाइए इसी तरह, क्योंकि ठंड के मौसम में बहुत ही अच्छा लगता है ये सब्जी सब मिक्स करके। और देखिए कलर कितना सुंदर आया है। आप लोग सोचते हैं लहसुन प्याज का सब बिना कैसे बनाएंगे सब्जी, एक बार बना के देखिए। और ये देखिए Dhaniya का चटनी है, इसे भी सर्व कर लेते हैं। और मूली है दो पीस। अभी ये डिनर तैयार हो गया है।
खाना रेडी हो गया। और आप लोग भी ट्राई कीजिएगा इस तरह से सब्जी, बहुत ही Tasty लगता है। और वीडियो को देखिए और लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ढेर सारा प्यार दीजिए। तो जय हिंद, वंदे मातरम।